Hello and welcome everyone to the online learning platform of Selection Mentor. आज जो हम लोगों की क्वेश्चन सीरीज है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उस सीरीज का अगला वीडियो हम लोग आज भी क्वेश्चंस के बारे में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, उनके बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन करिए, selection mentor को, इवन Telegram Group को भी ज्वाइन करिए, ताकि आप लोगों को जो रिसेंट अपडेट्स हैं कि कौन से वीडियो, कौन सी क्लासेस आपकी कितनी देर पर होने वाली हैं, जो भी आपके कंफ्यूजन है, क्वेरीज हैं, वो सभी क्वेरीज आप लोग टेलीग्राम पे भी डायरेक्ट अपने mentor से कनेक्ट होकर के पूछ सकते हैं। तो इसके लिए selection mentor कानपुर को सर्च करिएगा, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करिए, साथ ही साथ Instagram और फेसबुक पर भी फॉलो करिए selection mentor के नाम से, और वहां पर भी आपको रिसेंट अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। तो ज्यादा देर ना करते हुए हम लोग मूव करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न की तरफ और देखते हैं कि हमारा पहला प्रश्न क्या कह रहा है। Which of the following acid is used for the food preservation, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा अम्ल है जो कि खाद्य पदार्थों के संरक्षण में इस्तेमाल किया जाता है या संरक्षण के लिए प्रयोग किया जाता है। Acetic acid, benzoic acid, citric acid या फॉर्मिक एसिड। तो अब यहां पर हम लोग देखें कि ये सभी जो डिफरेंट अम्ल हैं ये कहां पर, कहां से हम लोगों को प्राप्त होते हैं। तो फॉर्मिक एसिड की अगर बात की जाए तो जो फॉर्मिक एसिड है ये बेटा किसमें पाया जाता है, तो जो हमारी रेड आंट है, रेड आंट यानी कि लाल चींटियां हैं, उनमें, हनी बी और जो आप लोग बर्रैया या ततैया कहते हो, ठीक है, पीली और जो रेड कलर की होती हैं, आप लोगों ने देखा होगा, तो इनके डंक में या बिच्छू के डंक में कौन सा एसिड होता है, तो फॉर्मिक एसिड इनमें पाया जाता है। सिट्रिक एसिड जो है ये आपके ऑल सिट्रस फ्रूट यानी कि सभी खट्टे रसदार फल, खट्टे तो हैं लेकिन रसदार फलों में, ठीक है, रसदार फलों से आपको क्या मिलता है, सिट्रिक एसिड मिलता है। बेंजोइक एसिड की अगर बात की जाए तो जो बेंजोइक एसिड है ये ग्रास लीव्स यानी कि घास की पत्तियों में पाया जाता है, ठीक है, घास की पत्तियों में आपका कौन सा पाया जाता है, तो बेंजोइक एसिड पाया जाता है, ठीक है, घास की पत्ती में। और जो एसिटिक एसिड है इसको बनाया जाता है एसिटिक एसिड, जो कि आपका कहलाता है विनेगर यानी कि सिरका कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एसिटिक एसिड है इसको गन्ने के रस से जनरली बनाया जाता है, जामुन के रस से भी बनाया जाता है, सेब से भी बनाया जाता है, ठीक है। एप्पल साइडर विनेगर हो, चाहे वो आपका आ, जो आपका ब्लूबेरी यानी जो जामुन है, जामुन का सिरका हो या गन्ने के रस का सिरका हो, तो उन सभी में आपका क्या होता है, एसिटिक एसिड। अब बात आती है पर खाद्य पदार्थों के संरक्षण, मतलब सभी खाद्य पदार्थों की बात की, ठीक है। ऐसा नहीं कि किसी एक चीज कि आप में से कई लोग क्या करते हैं कि थोड़ा सा सिरका यानी कि एसिटिक एसिड डाल देते हैं किसमें, अचार जब बनाया जाता है तो उसके प्रिजर्वेशन, लेकिन फिर भी घर में आपको क्या कहा जाता है कि गीले हाथ से अचार मत डालना, तब भी। तो ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि अगर उसमें मॉइस्चर पहुंचेगा तो मॉइस्चर यानी कि नमी पहुंचेगी तो उसमें क्या हो जाएगा, फंगस का डेवलपमेंट हो जाएगा, यानी कि उसमें कवक उत्पन्न हो जाएंगे, और कवक अगर उत्पन्न होंगे तो हंड्रेड परसेंट है कि अचार खराब हो जाना, ठीक है। तो कुछ अचारों के प्रिजर्वेशन में तो एसिटिक एसिड यूज किया जाता है, लेकिन जो सभी खाद्य पदार्थों के संरक्षण की अगर बात की जाए तो वहां पर नाम आता है बेंजोइक एसिड, यानी कि बेंजोइक अम्ल का इस्तेमाल खाद्य पदार्थों के संरक्षण में किया जाता है, ठीक है। और क्वेश्चन ये भी आपका इंपॉर्टेंट है जो कि पूछा गया है कि बेंजोइक एसिड कहाँ पाया जाता है, तो घास की पत्तियों में benzoic acid present, grass leaf, grass leaves में, ठीक है। आइए देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। Butyric acid is found in, यानी कि अब ब्यूटायरिक अम्ल है ये किस में पाया जाता है? ऑप्शंस हैं आपके मिल्क, कर्ड, बटर या चीज। चीज यानी कि पनीर। तो यहां पर हम देखें तो ये सारे मिल्क प्रोडक्ट हैं, सभी चीजें मिल्क से ही बनाई जाती हैं, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो कर्ड में आपका क्या होता है, मिल्क में लैक्टोज शुगर होती है जिसका फर्मेंटेशन होता है यानी कि किण्वन होता है, और लैक्टोबैसिलस जो है, ठीक है, ये क्या करते हैं, लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस जो है ये दूध के क्या है, बैक्टीरिया है यानी कि जीवाणु है। ये मिल्क में जो शुगर पाई जाती है, कौन सी, दूध में शर्करा कौन सी होती है, तो लैक्टोज शुगर होती है, और लैक्टोज को फर्मेंट करके यानी कि उसका किण्वन करके क्या कर देते हैं, लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं। तो लैक्टिक एसिड यानी कि लैक्टिक अम्ल किसमें पाया जाता है, तो दही में पाया जाता है, और ये बनाता कौन है, तो लैक्टोबैसिलस बनाता है, ठीक है। तो लैक्टिक एसिड दही में पाया जाता है, ठीक। अब बात आ रही है बटर की, तो बटर बनाने के लिए यानी कि मक्खन में आपका कौन सा अम्ल प्रेजेंट होता है, तो यहां पर आंसर होगा आपका ब्यूटायरिक एसिड, ठीक है। तो ब्यूटायरिक एसिड किस चीज में पाया जाता है, तो ब्यूटायरिक अम्ल जो है ये आपका पाया जाता है बटर यानी कि मक्खन में।
ठीक है, तो मक्खन में कौन सा अम्ल होता है? तो ब्यूटारिक एसिड। तो ब्यूटारिक एसिड किसमें पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका आंसर सी, यानी कि ऑप्शन सी मतलब बटर यानी कि मक्खन में। ठीक है, आइए देखते हैं कि अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है। The world animal day celebrated on, यानी कि विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके चार अक्टूबर, सोलह नवंबर, फर्स्ट दिसंबर या फोर्टीन फरवरी। तो विश्व पशु दिवस की अगर बात की जाए यानी कि वर्ल्ड एनिमल डे जो है ये हमारा मनाया जाता है fourth of October every year, यानी कि चार अक्टूबर को हर साल विश्व पशु दिवस मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड एनिमल डे मनाया जाता है। ठीक है, आइए देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। टर्माइट्स आर आल्सो कॉल्ड, यानी कि दीमकों को क्या कहा जाता है? आप लोगों ने देखा होगा कि जो टर्माइट्स है यानी कि दीमक है, ये मिट्टी में रहते हैं बामी बना करके, बामी यानी कि मिट्टी को खोखला करके, और जमीन के ऊपर अगर इनको आप देखिए तो ये काफी ऊंचे ऊंचे आपका क्या करते हैं, ये ऊंचे ऊंचे मिट्टी के ढेरों का निर्माण कर लेते हैं अपने सलाइवा के साथ कुछ इस तरीके से। और साथ ही साथ अगर देखिए तो इसमें एरिएशन का प्रोसेस भी रहता है, यानी कि इनमें हवा का आवागमन रहता है ताकि इनकी बामी ठंडी रह सके, या अंदर जो इनकी पूरी कॉलोनी बसी हुई है, जितना भी ये अपना जमीन के अंदर होल बना करके रहते हैं तो वो पूरा एरिया क्या रहे, वो ठंडा रहे। और इसी आधार पर अगर देखिए तो जो हमारा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में कई सारे वहां पर वो भाई हमारा कहाँ पर है, खासतौर पर भूमध्य रेखा पर है स्थित है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। और अफ्रीका ऐसा है जिसमें से हमारी कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा तीनों रेखाएं होकर के गुजरती हैं। और इस आधार पर अगर हम लोग देखें तो वहां पर इक्वेटोरियल जोन में होने के कारण जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, यानी कि जो हमारा अफ्रीका महाद्वीप है, इसमें क्या होता है, इसमें टेम्परेचर काफी हाई रहता है। और यहाँ पर भी जो दीमक रहते हैं वो काफी ऊंची ऊंची क्या बनाते हैं, बामी बनाते हैं, और एरिएशन का प्रोसेस रहता है जो कि अंदर ठंडा रहता है। और यहाँ पर कुछ आर्किटेक्चर ने ऐसी बिल्डिंग्स भी बनाई हैं जो कि जिनमें कोई एसी नहीं है, फिर भी अंदर का एनवायरनमेंट एकदम ठंडा रहता है। ठीक है, तो दीमक खासतौर पर देखिए तो लकड़ियों को खा जाते हैं, ठीक है, पेड़ों की जड़ों को खा जाते हैं जिससे पेड़ भी खराब हो जाता है हमारा। ठीक है, तो ये सभी चीजें दीमकों के आ, के ड्रॉबैक है दीमकों के होने से। तो यहाँ पर अगर देखें तो दीमकों को क्या कहा जाता है, आंट, चींटी, रेड आंट, लाल चींटी, व्हाइट आंट, सफेद चींटी या ब्लैक आंट, काली चींटी। तो आप लोगों ने देखा होगा कि दीमक जो है ये कॉलोनीज डेवलप करते हैं और ये व्हाइट कलर के होते हैं।
ठीक है, सफेद रंग के इनका शरीर होता है, हेड के पोर्शन में हल्का सा रेडनेस होता है जहां पर इनकी खोपड़ी होती है। ठीक है, तो दीमक को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा व्हाइट आंट, यानी कि श्वेत चींटी के नाम से भी दीमकों को, को नामकरण किया जाता है या दीमकों का नामकरण किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा अगला प्रश्न है the recently developed technique to measure the embryonic growth is, यानी कि भ्रूण के विकास को मापने के लिए हाल ही में विकसित कौन सी तकनीक है, यानी कि किस तकनीक को विकसित किया गया है हाल ही में ताकि भ्रूणीय विकास को देखा जा सके, यानी कि गर्भ में जो शिशु है, गर्भस्थ शिशु है, उसके विकास को देखा जा सके। ऑप्शन है आपके माइक्रोवेव, अल्ट्रासोनिक, एक्सरेज या अल्ट्रावायलेट। अब देखिए यहां पर देखें तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या है कि जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं ये तो हम लोगों के लिए खतरनाक है, हम लोगों को स्किन कैंसर कॉज कर देती हैं और इनसे हम लोग कभी भी मेजरिंग या कोई इमेजिंग नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इनकी भेदन क्षमता तो ज्यादा, लेकिन इतनी भेदन क्षमता नहीं होती है कि ये शरीर को आर पार करके हमें कोई इमेज प्रोवाइड करे। ठीक है, एक्सरेज शरीर को पार कर जाती है और हमें एक एक्सरे फोटोग्राफिक फिल्म पर हमें एक इमेज प्रोवाइड करती है, तो एक्सरेज का भी इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो यहाँ पर ये दोनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। ठीक, अब यहीं पर देखें तो जो माइक्रोवेव है, माइक्रोवेव का इस्तेमाल हम लोग कहाँ पर करते हैं, माइक्रोवेव अवन में करते हैं चीजों को गर्म करने के लिए। अब पहले क्या था कि जैसे अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल किया जाता था जिसमें कि अल्ट्रासोनिक यानी कि पराश्रव्य तरंगों का इस्तेमाल किया जाता था। ठीक है, और पराश्रव्य तरंगों की अगर हम बात करें तो अल्ट्रासोनिक साउंड की फ्रीक्वेंसी यानी कि इनकी आवृत्ति कितनी होती है, तो पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से एबव की जो भी फ्रीक्वेंसी होगी, जो भी आवृत्ति होती है, वो आपकी कहलाती है अल्ट्रासोनिक साउंड यानी कि पराश्रव्य तरंगे। और अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल किया जाता था और इस समय पर देखा जाए तो उस भी और अपग्रेडेड वर्जन बनाया गया है जिसको कहा जाता है अल्ट्रासोनिक्स। ठीक है, क्या कहा जाता है, अल्ट्रासोनिक्स। तो हाल ही में जो डेवलप तकनीक है वो आपकी कहलाती है अल्ट्रासोनिक्स कहलाती है, यानी कि राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, among the organs of man the least susceptible और हार्मफुल रेडिएशन इज, यानी कि मनुष्य के अंगों में हानिकारक विकिरण के प्रति सबसे कम संवेदनशील अंग कौन सा है। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शंस है आई, आंख, हार्ट, हृदय, लंग, फेफड़े, ब्रेन, मस्तिष्क। तो अब देखो ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जाता है कि मनुष्य के शरीर में कौन सा ऐसा अंग है जो कि विकिरण के यानी कि जो हार्मफुल रेडिएशन है उनसे सबसे ज्यादा ससेप्टेबल है, यानी कि सबसे अधिक संवेदनशील कौन सा है। तो अगर कभी पूछा जाए कि सबसे ज्यादा एक्सपोजर किसका होता है, यानी कि सबसे ज्यादा विकिरण किस अंग को प्रभावित करता है, तो सबसे ज्यादा प्रभावित करता है तो आई को प्रभावित करता है, यानी कि को प्रभावित। अब वही यहां पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सबसे कम प्रभावित अंग कौन सा है। तो विकिरण के केस में अगर देखा जाए तो यहां पर बात हो रही है हार्मफुल रेडिएशन यानी कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, यानी कि पराबैंगनी किरणों की बात हो रही है। और पराबैंगनी किरणों से सबसे ज्यादा जो अफेक्टेड पार्ट है वो हमारा आई होता है, यानी कि आंख होता है। और सबसे कम प्रभावित होने वाला अंग, क्योंकि इनकी पेनिट्रेशन पावर, भेदन क्षमता क्या होती है अगर देखा जाए तो एक्सरेज की तुलना में कम होती है, तो ये आंख को तो प्रभावित करती है और भेदन क्षमता कम है, तो यहाँ पर सबसे कम प्रभावित होने वाला अंग जो कि हमारे शरीर में क्या रहता है, हमारे शरीर में एक कैविटी के अंदर यानी कि एक गुहा के अंदर प्रेजेंट रहता है, और इस कैविटी को हम लोग कहते हैं क्रेनियम कैविटी, और इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, हम सभी लोगों का मस्तिष्क प्रेजेंट होता है, यानी कि ब्रेन प्रेजेंट होता है। और brain is the least susceptible organ in human body, यानी कि मस्तिष्क जो है सबसे कम प्रभावित होने वाला या सबसे कम संवेदनशील अंग है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आंसर डी, यानी कि ब्रेन। ठीक, अगला प्रश्न है हमारा, DPT vaccine is used for the cure of which disease, यानी कि डीपीटी का जो टीका है ये निम्नलिखित में से किन बीमारियों से बचाने के लिए प्रयोग किया जाता है या किस बीमारी के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। हम सभी लोगों का बचपन में वैक्सीनेशन हुआ है, टीकाकरण हुआ है हमारी बर्थ के बाद, और हम सभी लोगों को अलग-अलग वैक्सीन लगाई जाती हैं, जैसे कि बीसीजी वैक्सीन लगाई गई है, डीपीटी वैक्सीन लगी है। तो इनमें से डीपीटी के बारे में पूछा जा रहा है कि डीपीटी वैक्सीन किस बीमारी से बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शंस हैं डिप्थीरिया, वूपिंग कफ या टिटनेस, यानी कि खसरा, कुकुर खांस या टिटनस, कुकुर खांस या काली खांसी इसको कहा जाता है। दूसरा है पोलियो, डिप्थीरिया, ट्यूबरकुलोसिस, यानी कि पोलियो, खसरा और टीबी, ट्यूबरकुलोसिस को क्या कहा जाता है, टीबी या क्षय रोग भी इसको हिंदी में कहते हैं। ठीक है, टिटनस, ट्यूबरकुलोसिस, पोलियो। टिटनस को धनुष टंकार हिंदी में क्या कहा जाता है, इसको धनुष टंकार भी कहा जाता है।
ठीक है, धनुष टंकार भी इसको कहते हैं, किसको? टिटनेस को, ठीक है। और ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी, पोलियो, या ट्यूबरकुलोसिस टाइफाइड या पोलियो, ठीक है, ट्यूबरकुलोसिस टाइफाइड एंड पोलियो। तो टाइफाइड जिसको कि हिंदी में क्या कह-, कहते हैं हम लोग, अस्थि ज्वर, अस्थि ज्वर के नाम से भी जानते हैं। अस्थि ज्वर यानी कि हड्डी का बुखार भी इसको कहा जाता है, ठीक है, या तपेदिक भी कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं? तपेदिक या अस्थि ज्वर, दोनों ही कहा जाता है किसको? टाइफाइड को। तो इनमें से किन बीमारियों को से बचाने के लिए डीपीटी वैक्सीन लगाई जाती है? तो देखिए डीपीटी का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? डीपीटी, डीपीटी का फुल फॉर्म जो है that is diphtheria, P represent कर रहा है पर्टुसिस को, पर्टुसिस एंटी टिटेनस, ठीक है। तो डिप्थीरिया जो कि बीमारी है यानी कि खसरा, पर्टुसिस और टिटनेस यानी कि धनुष टंकार। तो अब यहां पर देखा जाए तो यहां पर पर्टुसिस तो कहीं लिखा नहीं है, पर्टुसिस का ही दूसरा नाम क्या है? पर्टुसिस को ही कहा जाता है हुपिंग कफ, ठीक है, क्या कहा जाता है? हुपिंग कफ कहा जाता है, यानी कि हुपिंग कफ यानी कि कुकुर खांस, ठीक है, ये, ये आपका क्या है? कुकुर खांस। तो ये आपका तीन बीमारियों से बचाने के लिए दिया जाता है, यानी कि राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, diphtheria, whooping cough and tetanus, ठीक है। और डीपीटी को हम लोग एक और नाम से जानते हैं और इसको कहा जाता है, it is known as triple antigen vaccine, इसको ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन भी कहा जाता है, ठीक है। ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये तीन बीमारियों से बचाने का काम कर रहा है, खसरा, काली खांसी और धनुष टंकार, ठीक है। और एक चीज और ध्यान दीजिएगा, टिटनेस के बारे में कई बार यह भी पूछा गया है कि टिटनेस का दूसरे नाम से पूछा गया है, टिटनेस को लॉक जॉ डिसीज भी कहा जाता है। क्या कहा, कहते हैं? लॉक जॉ डिसीज, ठीक है, लॉक जॉ डिसीज भी कहते हैं इसको, यानी कि बंद जबड़ा बीमारी भी इसको कहा जाता है। किसको? टिटनेस को। तो अगर टिटनेस के बारे में यहाँ पर अगर हुपिंग कफ और टिटनेस की जगह लॉक जॉ डिसीज दिया हो तब भी आंसर यही होगा। तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग कि इसको ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन और पर्टुसिस को हुपिंग कफ यानी कि कुकुर खांस, टिटनेस को धनुष टंकार या लॉक जॉ डिसीज भी कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ए। आइए देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। Chilgoza is obtained from the seed of which of the following species, यानी कि चिलगोजा जो है ये निम्नलिखित में से किस प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है?
ठीक है, तो अब यहाँ पर बात करें ये चिलगोजा है क्या। देखो बेटा, जैसे जो हम लोग ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल करते हैं, ड्राई फ्रूट्स में बादाम है, अंजीर है, काजू है, पिस्ता है, ठीक है, क्लियर, इन सभी का ड्राई फ्रूट्स के रूप में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, अखरोट है, तो वैसे ही चिलगोजा के भी बीज इस्तेमाल किए जाते हैं ड्राई फ्रूट्स के रूप में। और ये जो चिलगोजा है ये कहाँ से प्राप्त होता है या किस पेड़ से प्राप्त होता है, ठीक है, या किस पेड़ के बीजों से प्राप्त होता है। ऑप्शन है पाइन, पाम, साइकस या सीडर यानी कि देवदार। तो अब पहली चीज तो ये देखिए कि ये जितने भी आपके वृक्ष हैं, पाइन, पाम, साइकस या देवदार, ये सभी हाई एल्टीट्यूड में यानी कि उच्च अक्षांशीय रेखाओं पर उगने वाले पौधे हैं, खासतौर पर आपके पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाने वाले जहां पर उच्च अक्षांश है, ठीक है, उच्च अक्षांशीय में पाए जाते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर देखिए तो इनमें से ज्यादातर आपके उच्च अक्षांश पर हैं और इनमें से जो आपका चिलगोजा जो है, जो कि खाने में ड्राई फ्रूट्स के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, ये आपका पाइन के पेड़ों से यानी कि पाइन सीड से निकाला जाता है। पाइन सीड की अगर हम बात करें तो पाइन सीड पहाड़ी वृक्ष है और इनके बीजों से निकाला जाता है चिलगोजा, जिसका ड्राई फ्रूट्स के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। और अगर आप इसमें देखिए तो इसमें आपके जो फैट कंटेंट है यानी कि वसा, जो खास तौर पर आपका क्या है, कौन सी वसाएं जो शरीर के लिए आवश्यक वसाएं हैं, उनकी मात्रा इसमें होती है। और खास तौर पर ये ओमेगा थ्री, ठीक है, ओमेगा थ्री जो कि शरीर के लिए आवश्यक है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड यानी कि वसीय अम्ल का अच्छा स्रोत होता है। कौन? चिलगोजा, ठीक है, क्लियर। तो ओमेगा थ्री फैटी एसिड ये शरीर के लिए अति आवश्यक है यानी कि अच्छा होता है, ठीक है, ये शरीर को हार्मफुल चीजों से बचाने में भी मदद करता है, हमारे हार्ट अटैक के रिस्क को भी कम करता है, तो ये अच्छा स्रोत है। तो और चिलगोजा जो है ये पाइन सीड से निकाला जाता है यानी कि पाइन के बीजों से निकाला जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, when there is a decrease in the concentration of oxygen in blood, the rate of breathing, यानी कि जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता कम होती है तो श्वास की दर होती है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर करिए इसका, ठीक है, कि श्वास की दर पर क्या प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन है आपके डिक्रीजेस घटती है, इंक्रीजेस बढ़ती है, डज नॉट चेंज कोई परिवर्तन नहीं होता, या फर्स्ट डिक्रीजेस देन इंक्रीजेस यानी कि पहले घटती है और फिर बढ़ती है। तो यहां पर बात हो रही है कि ब्लड में ऑक्सीजन की कमी। तो देखिए, अगर कभी भी हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी होगी तो ऑक्सीजन की कमी होगी, या जब भी कभी आप लोग पहाड़ियों पर यानी कि माउंटेन क्लाइंबिंग करने जाते हैं तो उच्च अक्षांश पर जाते हैं, वायुमंडलीय दाब कम होता है, और वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण के कारण क्या होगा कि वहां पर ऑक्सीजन की मात्रा आपके शरीर में क्या होगी, कम होगी, और कम होगी तो आप क्या करेंगे, सांस जल्दी जल्दी लेंगे, यानी कि जल्दी थकेंगे, जल्दी हांफना शुरू कर देंगे, क्योंकि शरीर को ऑक्सीजन चाहिए, और श्वसन दर क्या हो जाएगी, तेज हो जाएगी। और जब हमारे शरीर में ऑक्सीजन की सांद्रता यानी कि ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन कम होगा तो उस समय पर क्या होगा, हमारा हार्ट रेट जो है वो भी इंक्रीज होगा, और रेस्पिरेटरी रेट यानी कि श्वसन दर है वो भी क्या होगा, बढ़ेगी। तो इसका राइट आंसर होगा इंक्रीजेस, यानी कि बढ़ जाती है। और जब हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो उस कंडीशन को क्या कहा जाता है, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है, it is known as hypoxia. ठीक है, क्या कहा जाता है, हाइपोक्सिया कहा जाता है। तो हाइपोक्सिया के केस में क्या होता है, हमारे शरीर में ऑक्सीजन कंसंट्रेशन डाउन हो जाता है, यानी कि कम हो जाता है। ठीक है, तो ऑक्सीजन कंसंट्रेशन कम होने पर हार्ट रेट और रेस्पिरेटरी रेट यानी कि श्वसन दर और हृदय की गति, ये दोनों ही क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो राइट आंसर होगा बी। क्लियर। अगला प्रश्न है, in which of the following organ bile is accumulated, यानी कि निम्न में से किस अंग में पित्त रस जमा होता है यानी कि इकट्ठा होता है। तो आप देखिए, बाइल जूस की बात करें तो बाइल जूस जो है ये एक हमारा डाइजेस्टिव जूस है, यानी कि पाचक रस होता है। और पाचक रस के आधार पर अगर हम लोग इसको देखें, यानी कि बाइल जूस की अगर हम लोग बात करें तो जो हमारा पाचक रस है यानी कि जो बाइल जूस है ये बनता कहाँ से है, तो हमारे शरीर का एक one of the busiest organ, यानी कि हमारे शरीर का एक व्यस्ततम अंग, और इस व्यस्ततम अंग को हम लोग क्या कहते हैं, it is known as liver, यानी कि यकृत। तो पित्त रस बनता कहाँ से है, तो बनता है तो है हमारे लिवर में, यानी कि यकृत में बनता है। ठीक है, बाइल जूस कहाँ बनता है, तो ये बनता है हमारे कहाँ पर, हमारे लिवर में बनता है, यानी कि यकृत में बनता है। लेकिन ये निकल करके इकट्ठा कहाँ पर होता है, तो इकट्ठा होता है हमारे गॉल ब्लैडर में।
गॉल ब्लैडर को हम लोग क्या कहते हैं? पित्ताशय कहते हैं या पित्त की थैली इसको कह दिया जाता है। तो बाइल जूस बनता कहाँ पर है? तो लिवर में बनता है, यानी कि यकृत में बनता है। और इकट्ठा कहाँ होता है? तो गॉल ब्लैडर में बनता है, गॉल ब्लैडर में इकट्ठा होता है। या रिलीज कहाँ से होता है? तो गॉल ब्लैडर से ही ये क्या होगा? रिलीज भी होगा। तो यहाँ पर तीसरा प्रश्न जो बनता है कि bile juice is secreted from, यानी कि पित्त रस कहाँ से स्रावित होता है, तब भी आंसर आपका क्या होगा? गॉल ब्लैडर ही होगा। तो पित्त रस कहाँ इकट्ठा होता है? तो गॉल ब्लैडर में इकट्ठा होता है, यानी कि हमारी जो पित्त की थैली है इसी में इकट्ठा होता है, ठीक है, और बनता है लिवर में। और बाइल जूस का जो पीएच मान है, यानी कि पित्त रस का जो पीएच मान है, ये 7.6 टू 7.8 होता है, यानी कि 7.6 से 7.8 होता है। और इसका पीएच मान भी पूछा जाता है। और इसमें कोई भी पाचक रस उपस्थित नहीं होता, ठीक है। क्या होता है? इसमें कोई भी पाचक रस उपस्थित नहीं होता, ये सिर्फ और सिर्फ वसा का इमल्सीकरण कर देता है, ठीक है, क्लियर। तो यहां पर कहां पर एक्यूमुलेशन होता है? तो गॉल ब्लैडर में, यानी कि राइट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, which one of the following is not correctly match, यानी कि निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें जो सही सुमेलित नहीं है, अगर इसकी बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शंस हैं आपके पोटेशियम क्लोराइड मैच बॉक्स में, magnesium manganese oxide dry cell यानी कि शुष्क सेल में, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि जो आपका HCl है ये एक्यूमुलेटर सेल यानी कि संचायक सेल में, या यूरेनियम एटॉमिक बम। तो देखिए पोटेशियम क्लोराइड जो है, जो हमारा मैच बॉक्स माचिस की तीलियां होती हैं और मैच बॉक्स के ऊपर जो परत होती है जिससे रगड़ने से हमारा माचिस की तीलियां जल जाती है, तो उसमें क्या प्रेजेंट होता है? पोटेशियम क्लोराइड प्रेजेंट होता है। मैंगनीज डाइऑक्साइड का इस्तेमाल शुष्क सेल यानी कि ड्राई सेल में इस्तेमाल किया जाता है, तो ये भी सही है। यूरेनियम का इस्तेमाल हम लोग एटॉमिक बम में करते हैं, ठीक है। और जो हमारे एक्यूमुलेटर सेल है यानी कि संचायक सेल होते हैं, और संचायक सेल में हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि HCl का इस्तेमाल नहीं किया जाता। जो संचायक सेल यानी कि जो हमारी बैटरीज हैं, लिक्विड बैटरीज हैं, उनमें यूज किया जाता है सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि H2SO4 का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहां पर ये गलत है और सही सुमेलित नहीं है, इसलिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? C is the right answer यहां पर होगा।
ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, in the process of making curd since ancient time which of the following organism required, यानी कि पुराने समय से दही बनाने के लिए निम्न में से किस जीव की आवश्यकता होती है? ऑप्शन है बैक्टीरिया, वायरस, फंगस और प्रोटोजोआ। अभी तो कुछ देर पहले ही हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस किया है कि दही बनाने के लिए, दूध से दही बनाने के लिए किण्वन की प्रक्रिया होती है और फर्मेंटेशन का काम कौन करवाता है? लैक्टोबैसिलस। और लैक्टोबैसिलस क्या है? इट इज अ बैक्टीरिया। तो राइट आंसर आपका ए होगा, यानी कि बैक्टीरिया मतलब जीवाणु। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, Which chemical compound is present in bleaching powder, यानी कि जो ब्लीचिंग पाउडर है उसमें कौन सा रासायनिक यौगिक उपस्थित होता है? तो ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल हम लोग खासतौर पर डी स्टेन के लिए करते हैं, यानी कि विरंजन के लिए करते हैं, रंग को हटाने के लिए करते हैं। खासतौर पर इसका इस्तेमाल सफेद कपड़ों में इस्तेमाल किया जाता है। और उसमें कौन सा रासायनिक पदार्थ मौजूद होता है या क्या चीज प्रेजेंट होती है? ऑप्शंस है आपके calcium hydroxide, calcium oxychloride, calcium carbonate या अमोनियम क्लोराइड। तो बेटा जो ब्लीचिंग पाउडर है, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। और इसमें कौन सा रासायनिक पदार्थ है? तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो है ये ब्लीचिंग पाउडर को कहा जाता है, इसलिए राइट आंसर होगा आपका बी। ठीक है, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड नहीं होगा, ना ही कैल्शियम कार्बोनेट होगा, ना ही अमोनियम क्लोराइड होगा। तो राइट आंसर क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। अगला प्रश्न है हमारा, the chemical formula of heavy water. Heavy water यानी कि भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो भारी जल की अगर बात करें तो जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। ठीक है, तो यहां पर H2O ये तो वाटर हो गया, H2O2 हाइड्रोजन परऑक्साइड को H2O2 कहा जाता है। ठीक है, N2O ये नाइट्रस ऑक्साइड है जिसको कि लाफिंग गैस भी कहते हैं, और ज्यादा इस्तेमाल किया तो इंसान निश्चेत हो जाता है, यानी कि बेहोश हो जाता है, तो निश्चेतक के रूप में भी नाइट्रस ऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है। और D2O is the deuterium oxide, D2O deuterium oxide जो है ये आपका क्या होता है, भारी जल होता है, यानी कि हैवी वाटर होता है। और भारी जल के केस में यानी कि हैवी वाटर के केस में अगर हम लोग देखें तो इसकी डिस्कवरी किसने की थी? तो इसकी डिस्कवरी की थी हैरोल्ड उरे। ठीक है, किसने किया था? हैरोल्ड उरे। हैरोल्ड उरे ने भारी जल की खोज की थी। और जो ड्यूटेरियम ऑक्साइड है ये हाइड्रोजन का आइसोटोप है। देखिए हाइड्रोजन जो गैस है हमारी, ये हाइड्रोजन तत्व है, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक है, यानी कि तीन आई, तीन आइसोटोप होते हैं। एक तो कहलाता है प्रोटियम, दूसरा कहलाता है ड्यूटेरियम और तीसरा कहलाता है ट्राइटियम।
ठीक है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, यानी कि one H one, one H two and one H three. ठीक है, तो ये तीन आपके क्या है, आइसोटोप है इसके, और इनमें जो ड्यूटीरियम है यानी कि वन एच टू जो है ये आपका इसी से बना है ड्यूटीरियम ऑक्साइड यानी कि डी टू ओ। और किसने इन्वेंट किया था? हैवी वाटर के रूप में हैरोल्ड उरे ने किया था, और इसका इस्तेमाल परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में शीतलक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, क्लियर। तो D two O is the right answer, यानी कि C is the right answer. Next question है, in the context of computer A L U means, यानी कि कंप्यूटर के संदर्भ में ए एल यू का मतलब क्या होता है? Algebraic logic unit, arithmetic logic unit, algebraic local unit या अर्थमेटिक लोकल यूनिट। तो ए एल यू जो है ये हमारा क्या होता है? A L U is the arithmetic logic unit इसको कहा जाता है। ठीक है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ALU कहलाता है। तो इसका राइट आंसर होगा बी। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को क्वेश्चन समझ में आए होंगे। ठीक है, तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि रिसेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। और टेलीग्राम चैनल से आप लोग डायरेक्ट फैकल्टीज से जुड़ सकते हैं, जो भी क्वेरीज हैं उनको पूरा समझ सकते हैं। धन्यवाद।